बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, welcome to my kitchen. आज मैं आपसे red velvet cake की रेसिपी शेयर करूंगी जो बहुत ही सॉफ्ट और मॉइस्ट बनेगा, बहुत टेस्टी ये बनता है। आप इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो चलिए रेसिपी की तरफ चलते हैं, लेकिन उससे पहले अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँचे। तो सबसे पहले हम cake टिन की तैयारी कर लेते हैं। तो यहाँ पर एट इंचज़ का मैंने एक cake टिन लिया है, इसके अंदर मैं ऑयल डाल दूँगी। अगर आप चाहें तो बटर या फिर घी से भी इसको ग्रीस कर सकते हैं। तो ये देखिए अच्छी तरीके से चारों तरफ से मैं ऑयल से इसको ग्रीस कर लूँगी इस तरीके से। उसके बाद ऊपर से मैं थोड़ा सा मैदा छिड़कूँगी और इसको अच्छी तरीके से डस्ट कर लूँगी चारों तरफ से। ये देखिए इस तरीके से। तो अब हम नेक्स्ट स्टेप कर लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने एक बाउल लिया और एक स्ट्रेनर ले लिया है मैंने। उसके अंदर ढाई कप मैंने मैदा ऐड किया है। दो खाने के चम्मच इसमें कोको पाउडर जाएगा, एक चाय का चम्मच इसमें बेकिंग सोडा जाएगा, नमक जाएगा वन फोर्थ टी स्पून। अब इन तमाम चीज़ों को मैं अच्छी तरीके से छान लूँगी इस तरीके से, और जो आखिर में पार्टिकल्स रह जाएंगे इसको मैं डिस्कार्ड कर दूँगी। तो अब ये जो हमारा ड्राई मिक्सचर है इसको मैं अच्छे से मिक्स कर लूँगी। तो ये देखिए तमाम चीज़ें अच्छे से मिक्स हो गई हैं। तो अब हम नेक्स्ट स्टेप की तरफ चलते हैं। तो यहाँ पर मैंने एक दूसरा बाउल ले लिया है, इसके अंदर मैं हाफ़ कप बटर डालूँगी। ये बिल्कुल सॉफ्ट बटर है, ये मैं सारा ऐड कर दूँगी इसमें। उसके बाद इसको मैं एक मिनट के लिए बीट कर लूँगी। आप चाहें तो हैंड विस्कर की मदद से भी कर सकते हैं इसको बीट।
अब इसके अंदर डेढ़ कप पीसी हुई चीनी शामिल करूँगी।
थोड़ी थोड़ी करके मैं इसमें ऐड करूँगी और इसको साथ साथ बीट करती रहूँगी। ये देखिए इस तरीके से। सारी मैंने इसमें डाल दी है चीनी। अब इसको मैं अच्छे से बीट कर लूँगी। तो ये अच्छे से बीट हो गई है। अब इसके अंदर दो अंडे शामिल करूँगी। ये रूम टेम्परेचर पे अंडे हैं, तो एक एक करके मैं इसमें डालूँगी, बीट कर लूँगी इसको।
जब भी आप बेक कर रहे हो तो सारी चीज़ों को रूम टेम्परेचर पे लिया करें ताकि आप जो भी चीज़ बना रहे हैं उसका रिज़ल्ट परफेक्ट आए।
तो ये देखिए, दूसरा अंडा भी मैं डाल दूँगी इसमें। इसको भी बीट कर लूँगी अच्छे से। तो हमारे अंडे बहुत अच्छे से बीट हो गए हैं।
अब इसके अंदर एक कप मैं ऑयल शामिल करूँगी। इसको भी अच्छे से बीट कर लूँगी।
आप चाहें तो सारा इसमें ऑयल का यूज़ कर लें या फिर सारा बटर का यूज़ कर लें, ये आपकी मर्ज़ी है। मैंने दोनों चीज़ों का यहाँ इस्तेमाल किया है।
तो ये देखिए, ऑयल डाल के भी मैं इसको अच्छे से मिक्स कर रही हूँ। दो चाय के चम्मच इसमें वनीला एसेंस के भी मैंने ऐड किए थे, वो क्लिप मुझसे मिस हो गया है, तो वो आप इसमें ज़रूर डालिएगा। ये अच्छे से बीट हो गया। अब इसके अंदर एक कप मैं बटर मिल्क ऐड करूँगी। बटर मिल्क बनाना घर में बहुत ही ईजी है। आप एक कप दूध लें और उसके अंदर एक खाने का चम्मच विनेगर डाल दें तो बटर मिल्क आपका तैयार हो जाएगा। अगर आप बटर मिल्क नहीं ऐड करना चाहते तो उसकी जगह आप हाफ़ कप दही भी यूज़ कर सकते हैं। तो ये देखिए, इसको भी मैं अच्छे से बीट कर लूँगी। अब इसके अंदर मैं जो ड्राई मिक्सचर बना के रखा था वो ऐड करूँगी। थोड़ा थोड़ा करके ऐड करूँगी इसके अंदर और साथ साथ इस तरीके से बीट करती जाऊँगी। तो ये देखिए थोड़ा थोड़ा करके मैं इसमें ऐड कर रही हूँ और साथ साथ इसको मिक्स करती जा रही हूँ। तो सारा मिक्सचर मैंने इसमें डाल दिया है। अब अच्छी तरीके से सारी चीज़ों को मिक्स कर लूँगी। तो सारी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो गई हैं। अब इसमें एक चाय का चम्मच सफ़ेद सिरका डालूँगी, एक खाने का चम्मच रेड फूड कलर डालूँगी, या ज़रूरत के मुताबिक जितनी इसमें ज़रूरत आए हो उतनी आप डाल लें। अब इन दोनों चीज़ों को भी मिक्स कर लूँगी अच्छे से। तो ये देखिए, सारी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो गई हैं। अब ये हमारा बैटर बिल्कुल रेडी है। तो अब इसको हम cake टिन में डाल लेते हैं। आप चाहें तो दो अलग अलग cake टिन में इसको डाल सकते हैं, हाफ हाफ क्वांटिटी करके, लेकिन मैं एक ही मोल्ड इस्तेमाल कर रही हूँ।
अब किसी भी टूथपिक या स्टिक की मदद से आप इस तरीके से इसको घुमा लें।
और इसको टैप कर लें। एक मैंने पतीली ले ली थी और इसको 10 मिनट पहले मैंने प्री हीट करने छोड़ दिया था। अब इसके अंदर मैं एक कोई भी रैक रख दूंगी। अगर आपके पास ये रैक मौजूद नहीं है तो आप किसी भी चीज़ का ढक्कन रख सकते हैं। अब cake टिन मैं इसके ऊपर रख दूंगी, इसको कवर कर दूंगी और तकरीबन 35 से 40 मिनट तक इसको हल्की आंच पे बेक कर लूँगी। आप इसको बार बार मत खोलिएगा, कोशिश करिएगा कि टाइम पर इसको खोल के चेक करें,
क्योंकि बार बार चेक करने से जो रिज़ल्ट है cake का वो अच्छा नहीं आएगा और वो cake बैठ जाएगा। तो ये देखिए टूथपिक बिल्कुल साफ़ बाहर आई है, तो ये बिल्कुल रेडी है cake हमारा।
अब इसको मैं आधे घंटे के लिए ठंडा होने के लिए छोड़ दूंगी, जब तक हम अपनी फ्रॉस्टिंग तैयार कर लेते हैं। तो यहाँ पर एक कप मैंने व्हिपिंग क्रीम ली है। एक मिनट में इसको बीट कर लूँगी।
एक मिनट बीट करने के बाद इसके अंदर मैं एक कप पिसी हुई चीनी शामिल करूँगी। थोड़ी थोड़ी करके इसमें मैं ऐड करूँगी और साथ साथ इसको बीट करती जाऊँगी। साथ ही इसके अंदर एक चाय का चम्मच वनीला एसेंस का ऐड करूँगी और इसको अच्छी तरीके से बीट करूँगी जब तक इसके अंदर सॉफ्ट पीक ना बन जाए। तो ये देखिए, जैसे कि आपको नज़र आ रहा होगा कि इसमें सॉफ्ट पीक्स बन चुकी हैं और ये अच्छे से बीट हो चुकी है। ये देख सकते हैं आप कि क्रीम नीचे गिर नहीं रही है, ये एक जगह स्टिक है, तो ये हमारी क्रीम बिल्कुल विप्ड हो चुकी है। अब इसमें आधा कप मैंने cream cheese की ऐड की है।
ये मेरी homemade cream cheese है। इसकी रेसिपी मैं पहले अपने चैनल में दे चुकी हूँ, अगर आप चाहें तो वहाँ जाके इसको वॉच कर सकते हैं। तो अब इसको भी मैं मिक्स कर लूँगी अच्छे से।
अगर आप cream cheese नहीं डालना चाहते तो आप cream cheese ना डालें, आप व्हिप क्रीम से ही फ्रॉस्टिंग तैयार कर लें। लेकिन दोनों चीज़ें मिक्स करने से फ्रॉस्टिंग हमारी बहुत ही टेस्टी बनती है।
तो ज़बरदस्त सी फ्रॉस्टिंग हमारी रेडी है। तो cake भी हमारा अब ठंडा हो चुका है, तो उसको ऊपर से मैं इवन कर लूँगी और इसको दो हिस्सों में डिवाइड कर दूँगी इस तरीके से। तो देखिए इस तरीके से मैं cake को दो हिस्सों में डिवाइड कर रही हूँ
और इस पर फ्रॉस्टिंग डाल दूँगी जो हमने तैयार की थी और इसको अच्छे से cake के ऊपर स्प्रेड कर दूँगी।
cake का दूसरा हिस्सा भी रख दूंगी इस तरीके से और इसके ऊपर frosting डाल दूंगी और इसको अच्छे से स्प्रेड कर दूंगी। ये देखिए इस तरीके से सारे अच्छे से चारों तरफ मैं इसको स्प्रेड करूंगी, इवन कर लूँगी हर जगह से। cake हमारा बिल्कुल रेडी है। अब इसकी कुछ डेकोरेशन कर लेते हैं। तो जब हम इवन कर रहे थे cake को तो उसके पीसेस अलहदा किए थे, तो उसमें से मैं कुछ शेप तैयार कर लूँगी। तो ये मैंने हार्ट की शेप ली है और इसको इस तरीके से मैं इसकी शेप बना लूँगी। तो कुछ की मैं शेप बना लूँगी और जो बाकी बचेगा उसका मैं क्रम तैयार कर लूँगी। तो ये देखिए जो मैंने हार्ट शेप बनाई थी उसको मैंने इस तरीके से रख दिया ऊपर। उसके बाद जो आ, मैंने क्रम तैयार किया था बाकी cake का, उसको मैं इस तरीके से किनारे में स्प्रेड कर दूंगी। आप चाहें तो अपनी मर्ज़ी की कोई भी डिज़ाइनिंग कर सकते हैं। तो ये देखिए ऊपर कॉर्नर में मैंने अच्छे से लगा दिया। अब कुछ मैं नीचे ही इस तरीके से लगा दूंगी। आप आपकी मर्ज़ी, आप जिस तरीके से चाहें इसकी डेकोरेशन कर लें।
अल्हम्दुलिल्लाह बहुत ही सॉफ्ट, मॉइस्ट और बहुत ही टेस्टी cake बन के तैयार है। ज़रूर ट्राई कीजिएगा इस cake को और इंजॉय कीजिएगा अपनी फैमिली के साथ। तो अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई है तो इसको लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और अगर पहली दफ़ा मेरे चैनल पे आए हैं तो काइंडली इसको सब्सक्राइब भी कर लें और साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँचे। Thank you for watching. अल्लाह हाफिज़।